हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम शिक्षण अधिगम का अपना नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे, जिसका नाम है शिक्षण कौशल। हम जानेंगे कि शिक्षण कौशल क्या होती है और इसकी क्या आवश्यकता है शिक्षण की प्रक्रिया में। तो जान लेते हैं, एक शिक्षक कक्षा में जाता है और शिक्षण कार्य करता है। इस समय वह जो भी व्यवहार करता है, उस शिक्षक का वह व्यवहार ही शिक्षण कौशल कहलाता है। एक शिक्षण कौशल समान व्यवहारों का समूह है तथा विभिन्न शिक्षण कौशल मिलकर एक शिक्षण प्रक्रिया का निर्माण करते हैं। कहने का मतलब है, जब भी आपके टीचर आपकी क्लास में आते हैं तो वो क्लास के अंदर जो भी व्यवहार करते हैं, जैसे हाथ उठाना, बच्चों को समझाना, शाबाशी देना, ठीक है, गुड बोलना, ब्लैक बोर्ड पर बुलाना, कई चीज़ें वो करते हैं क्लासरूम के अंदर। तो वो जो व्यवहार करते हैं वो शिक्षण कौशल कहलाता है। और वो क्यों करते हैं? तो वो शिक्षण प्रक्रिया का निर्माण कर रहे होते हैं, आपको प्रभावशाली ढंग से समझाने के लिए चीज़ों को वो व्यवहार करते हैं। तो ये व्यवहार कहलाता है शिक्षण कौशल। अब क्लार्क के अनुसार शिक्षण कौशल की परिभाषा देख लेते हैं। क्लार्क ने कहा था कि शिक्षण कौशल उन क्रियाओं पर आधारित है जो छात्र व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए नियोजित एवं क्रियान्वित किया जाए। ठीक है, क्या है शिक्षण कौशल? तो उन क्रियाओं पर आधारित है जो छात्र के व्यवहार में परिवर्तन ला सके। ठीक है, ब्राउन ने क्या कहा? ब्राउन ने कहा कि शिक्षण बहुपक्षीय क्रिया प्रक्रिया है, मतलब बहुपक्ष, सारे पक्षों को इंक्लूड करती है, जिसमें शिक्षक के द्वारा विभिन्न क्रिया जैसे प्रश्न पूछना, प्रश्न सुनना, छात्रों के उत्तर जानना तथा प्रतिफल देना और पुनर्बलन देने तथा अन्य क्रिया करना है। मतलब टीचर ये कार्य करते हैं ना क्लास में, तो ये सारे क्या आते हैं? शिक्षण कौशल के अंतर्गत आते हैं। जैसे टीचर आपसे प्रश्न पूछ रहा है, आपके प्रश्नों को सुन रहा है, छात्रों से उत्तर जान रहा है, ठीक है, पुनर्बलन दे रहा है, जैसे शाबाशी वगैरह दे रहा है और अन्य क्रियाएं कर रहा है, तो ये सारे के सारे क्या आ जाते हैं? शिक्षण कौशल के अंतर्गत आ जाते हैं। तो ये ब्राउन की डेफिनेशन थी। आप कोई भी एक डेफिनेशन याद कर रख लीजिए और शिक्षण कौशल के बारे में जानिए कि शिक्षण कौशल कहते किसे हैं। हम इस चैप्टर में कई कौशल पढ़ेंगे, जिसमें पहला कौशल है आपका पाठ प्रस्तावना कौशल। किसी भी शिक्षण की शुरुआत का प्रथम चरण प्रस्तावना होती है। प्रस्तावना से आशय भूमिका या विषय वस्तु की सामान्य जानकारी। प्रस्तावना कौशल के प्रयोग में सर्वप्रथम शिक्षक पढ़ाए जाने वाले पाठ के बारे में छात्रों की जानकारी लेने के लिए प्रश्न करता है। तदनुसार उनके पूर्व ज्ञान को नई जानकारी से जोड़ते हुए शिक्षण करता है। इस पाठ में जो प्रस्तावना कौशल होती है, इसमें हम ज्ञात से अज्ञात की ओर सूत्र का अनुसरण करते हैं। देखिए होता क्या है, जब भी आप कोई नया चैप्टर बच्चों को पढ़ाने जाते हैं तो उसका पहला चरण जो होता है ना पढ़ाने का, वो होता है प्रस्तावना। प्रस्तावना से मतलब क्या होता है कि जो आप पढ़ाने जा रहे हैं बच्चों को, उसकी जानकारी होना कि बच्चों को उसके बारे में कितनी जानकारी पहले से है, ठीक है, वो क्या जानते हैं उस पाठ के बारे में, तो यही चीज़ प्रस्तावना कहलाती है। इसका मतलब क्या होता है कि टीचर जो भी चैप्टर आपको पढ़ाने जा रहा है बच्चों को, तो वो क्या करता है कि पहले जानकारी लेता है कि बच्चे उसके बारे में पहले से कितना जानते हैं। जैसे वो भारत देश चैप्टर पढ़ाने जा रहे हैं तो भारत देश के बारे में बच्चों को पहले से कितना पता है, क्या उन्हें पता है कि उसके आसपास कौन-कौन से देश हैं, क्या उन्होंने भारत देश का नक्शा देखा है, या उन्हें पता है कि वो किस देश में रहते हैं। तो वो ऐसे प्रश्न पूछते हैं ताकि उन्हें पता लगे कि बच्चे पहले से कितना जानते हैं। हाँ, बच्चे जो जानते हैं वो तो ठीक है, फिर वो क्या करता है, नई जानकारी देता है ताकि बच्चे कनेक्ट कर सकें नई जानकारी को और पुरानी जानकारी को। इससे क्या होता है कि बच्चों में थोड़ा इंटरेस्ट बढ़ जाता है चीज़ों को, नई चीज़ों को जानने का इंटरेस्ट बढ़ जाता है कि अरे वाह, ये तो मुझे पहले से पता था कि ये तो भारत देश का नक्शा है, इसके पास पाकिस्तान का है, फिर यहाँ पे अफगानिस्तान का होगा, भारत हमारा इतना बड़ा है, बताओ हम इस जगह पे रह रहे हैं। तो इससे क्या होता है, बच्चों में इंटरेस्ट बढ़ता है चीज़ों को लेकर। तो पाठ प्रस्तावना कौशल में हम यही करते हैं, पहले से हम जानकारी लेते हैं कि बच्चों पहले से कितना जानते हैं उसके बारे में, क्या-क्या सामान्य जानकारी उन्हें पता है उसके बारे में, फिर हम नई जानकारी देते हैं ताकि बच्चे कनेक्ट कर सकें। तो ये कहलाता है आपका पाठ प्रस्तावना कौशल।
अब हम प्रस्तावना के घटक देख लेते हैं कि कौन-कौन से कंपोनेंट होते हैं प्रस्तावना में। पहला होता है पूर्व ज्ञान। तो बच्चों के पूर्व ज्ञान को जानने की कोशिश करते हैं कि बच्चे पहले से कितना जानते हैं उस विषय के बारे में जो हम उन्हें पढ़ाने जा रहे हैं। दूसरा है उद्देश्य और सहायक सामग्री। आपका उद्देश्य आपको क्लियर होना चाहिए कि आप क्या उद्देश्य के लिए बच्चों को ये चीज़ पढ़ा रहे हैं। दूसरा क्या है कि आप उससे संबंधित आपके पास सहायक सामग्री होनी चाहिए ताकि बच्चे उस चीज़ को अच्छे से कनेक्ट कर पाएँ। जब आपके पास दृश्य और श्रव्य सामग्री होती है तो बच्चों का जो बच्चों पर जो इफेक्ट पड़ता है वो काफ़ी अच्छा पड़ता है। तीसरा क्या है, प्रश्नों का मुख्य पाठ से संबंध। मतलब जो भी प्रश्न आप कर रहे हैं बच्चों से उसका संबंध होना चाहिए पाठ से। जो आप पाठ पढ़ाने जा रहे हैं, जैसे भारत देश हम पढ़ाने जा रहे थे तो हम उनसे क्वेश्चन कर रहे थे कि हाँ आस पड़ोस के कितने देशों के नाम आपको पता है, आप किस देश में रहते हैं, तो इसका संबंध पाठ से है। ऐसा नहीं है कि आप भारत देश पढ़ाने जा रहे हैं, आप उनसे जल से संबंधित क्वेश्चन कर रहे हैं, वायु से संबंधित क्वेश्चन कर रहे हैं, तो ये नहीं होना चाहिए। फिर है समुचित अवधि, मतलब एक फिक्स टाइम होना चाहिए जब आपको प्रश्न करने हैं। ऐसा नहीं है आप पूरे चैप्टर में प्रश्न ही करते जा रहे हैं, बच्चों को समझा ही नहीं रहे हैं, ठीक है, हर चीज़ का टाइम फिक्स होता है। फिर है छात्रों की रुचि व प्रेरणा, मतलब बच्चों के अंदर रुचि बनानी है आपको, रुचि क्रिएट करनी है, उन्हें प्रेरणा देते रहिए, प्रेरित करते रहिए ताकि बच्चों का मोटिवेशन हाई रहेगा तो वो अच्छे से सीखेंगे चीज़ों को, ठीक है, चीज़ों को कनेक्ट कर पाएंगे और चीज़ों को अच्छे से सीखेंगे। रुचि बनाना बहुत ज़रूरी है। तो ये कुछ घटक थे, पॉइंट्स हैं, याद कर लीजिएगा इन पॉइंट्स को, ज़्यादा पॉइंट्स नहीं है। तो पहला कौशल आपका यहीं पे समाप्त होता है। अब हम देखेंगे नेक्स्ट कौशल कौन सा है हमारा।
अब प्रस्तावना कौशल के बाद जो हमारा नेक्स्ट कौशल है वो है उद्देश्य कथन कौशल। प्रस्तावना कौशल के बाद शिक्षण का अगला चरण उद्देश्य कथन होता है। प्रस्तावना प्रश्न के बाद छात्रों में नवीन ज्ञान के प्रति जिज्ञासा जागृत होती है, उसको शिक्षक द्वारा अवश्य संतुष्ट करना चाहिए। उद्देश्य कथन इसी दिशा में एक सोपान है, यह छात्रों में पाठ के प्रति रुचि बनाए रखता है। कहने का मतलब है, प्रस्तावना कौशल में आपने क्या किया, आपने छात्रों के पूर्व ज्ञान को जानने की कोशिश की, आपने जाना कि आप जो पढ़ाने जा रहे हैं बच्चों को उसके बारे में पहले से छात्रों को कितना पता है, ठीक है, क्या क्या वो उस बारे में पहले से जानते हैं। अभी तक आपने बच्चों को ये नहीं बताया कि आप पढ़ाने क्या जा रहे हैं उन्हें, बस आपने क्या किया उससे रिलेटेड क्वेश्चन किए ताकि पता लगे कि बच्चे उसके बारे में पहले से कितना जानते हैं। उसके बाद आपने बताया छात्रों को, जैसे एग्जाम्पल में दिया गया कि प्रस्तावना प्रश्न से स्पष्ट हुआ कि शिक्षक भारत देश पढ़ाना चाहता है। इस उद्देश्य कथन इस प्रकार होगा कि आज हम लोग
भारत देश नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। मतलब पहले क्या किया उसने, भारत के बारे में जाना कि बच्चों को कितना पता है, उसके पड़ोसी देशों के बारे में पता है कि नहीं पता है, क्या चीज़ें वो जानते हैं भारत देश के बारे में। उसके बाद उन्होंने बच्चों को बताया कि आज हम लोग भारत देश नामक पाठ का अध्ययन करेंगे, बाद में बताया। तो इससे क्या हो गया, उसका उद्देश्य स्पष्ट हो गया कि वो क्यों पूछ रहा था इतनी देर से क्वेश्चन, क्यों कर रहा था ये सारे क्वेश्चन, क्योंकि वो भारत देश चैप्टर पढ़ाने जा रहा है। तो इस कथन की भी बहुत उपयोगिता है, इसकी उपयोगिता जान लेते हैं। पाठ का लक्ष्य निर्देशित होता है, इससे पता चलता है कि पाठ का असली लक्ष्य है क्या, ठीक है, उसके बारे में पता चलता है। शिक्षण में स्पष्टता आती है, उद्देश्य कथन, क्योंकि आपका उद्देश्य निश्चित होता है, आप बच्चों को सिखाना क्या चाहते हैं। फिर है शिक्षण अधिगम के प्रति क्रियाशीलता बढ़ती है, मतलब टीचर जो पढ़ा रहा है, जो सिखा रहा है चीज़ों को, तो उनके बीच में क्रियाशीलता बढ़ती है। इससे छात्रों में पाठ के प्रति रुचि जागृत होती है, रुचि भी बढ़ेगी क्योंकि उद्देश्य उनका फिक्स रहता है, उन्हें पता कि क्या उद्देश्य उन्हें चाहिए बच्चों को सिखाकर, क्यों वो इस पाठ को पढ़ा रहे हैं, उनका उद्देश्य क्या है। जब किसी भी चीज़ का उद्देश्य क्लियर होता है तो वो काम अच्छे से किया जा सकता है। जैसे क्या आपका उद्देश्य इस समय टीचर बनना है, डी एल एड, डी एल एड आप क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आपको प्राइमरी का टीचर बनना है, तो आपका उद्देश्य निश्चित है। तो आप जो भी पढ़ेंगे तो आपकी क्या क्रियाशीलता बढ़ेगी, आपकी रुचि भी बढ़ेगी कि हाँ हमें पढ़ना है क्योंकि हमें ये बनना है। तो यही चीज़ है उद्देश्य कथन से। देखिए अगर क्वेश्चन ये पूछा जाता है एग्जाम में कि पूर्व ज्ञान से संबंधित प्रश्न किस कौशल में पूछे जाते हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, प्रस्तावना कौशल में। प्रस्तावना कौशल में ही पूर्व ज्ञान से संबंधित प्रश्न किए जाते हैं, ठीक है। जबकि उद्देश्य कथन में क्या करते हैं हम, उद्देश्य निश्चित करते हैं कि हमारा क्या उद्देश्य है, हम क्यों ये क्वेश्चन कर रहे थे, क्योंकि हम उससे रिलेटेड चैप्टर पढ़ाने जा रहे हैं, उससे संबंधित प्रश्न करने जा रहे हैं, ये आगे आपके काम आएगा। तो उद्देश्य कथन में ये सब चीज़ें होती हैं। अब तीसरा हमारा कौशल है प्रश्न कौशल, जिसे क्वेश्चनिंग स्किल कहते हैं। शिक्षण को प्रभावशाली एवं सफल बनाने में प्रश्न कौशल की महत्वपूर्ण भूमिका है। इसमें पारंगत होना सभी शिक्षकों के लिए अनिवार्य है, क्योंकि शिक्षक जब कक्षा में प्रश्न पूछता है तो सभी विद्यार्थी क्रियाशील हो जाते हैं। प्रश्न कौशल छात्रों के अंदर से भय को समाप्त कर देता है। देखिए प्रश्न कौशल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जितने भी कौशल से हम पढ़ रहे हैं। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि आपको पता है जब आप प्रश्न पूछते हैं तो क्रिया जो बच्चे होते हैं जो आपसे पढ़ रहे हैं वो क्रियाशील हो जाते हैं, एकदम उनका ध्यान उस प्रश्न पे जाता है। तो वो क्या करते हैं, जो भी चीज़, जो भी अगर बच्चा नहीं भी पढ़ रहा है कोई, लेकिन जब वो प्रश्न सुनता है तो एकदम उसका ध्यान उस पर जाता है। आपने देखा होगा जब आप छोटे थे क्लास में इधर उधर ध्यान नहीं दे रहे हैं, पढ़ने में ध्यान नहीं दे रहे हैं, लेकिन जैसे ही टीचर क्वेश्चन पूछता है तो आपका ध्यान एकदम क्वेश्चन पे जाता है, क्योंकि आपको पता है कि अगर नहीं बता पाएंगे तो डांट पड़ेगी, है ना, पूरा फोकस आपका क्वेश्चन पे चला जाता है। तो क्वेश्चन पूछना भी आना चाहिए टीचर को, जितने अच्छे वो क्वेश्चन पूछ लेगा तो बच्चों में उतनी ज़्यादा जिज्ञासा बढ़ेगी उस चीज़ को लेकर, ठीक है। अगर आप अच्छे अच्छे प्रश्न पूछते हैं, थोड़ा बना बना के पूछते हैं, तो छात्रों में आप जिज्ञासा उत्पन्न कर सकते हैं। जब जिज्ञासा बढ़ेगी तो बच्चे अच्छे से सीखेंगे चीज़ों को, रुचि बढ़ेगी उनकी।
तो प्रश्न कौशल का अपना महत्व है। नेक्स्ट आता है कि प्रश्न कैसे हों। 2018 में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि अगर आप प्रश्न कौशल में प्रश्न कर रहे हैं तो कैसे प्रश्न होने चाहिए। पहला क्या है कि सरल होने चाहिए और स्पष्ट होने चाहिए। मतलब क्वेश्चन ऐसे हो कि बच्चों के स्तर के अनुकूल हों, बच्चों को समझ में आ रहे हैं, ठीक है, सरल हो, उनकी जो भाषा हो वो बिल्कुल सरल होनी चाहिए उनके हिसाब से, ताकि बच्चों को क्वेश्चन ही नहीं अगर समझ में आएगा, प्रश्न नहीं समझ में आएगा तो बच्चे आंसर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। दूसरा क्या है कि प्रासंगिक होने चाहिए, जो आप पढ़ा रहे हैं लेसन, जो चैप्टर आप पढ़ा रहे हैं उससे संबंधित होने चाहिए, ठीक है। तीसरा क्या है, स्तर अनुकूल होने चाहिए, मतलब कक्षा दो का बच्चा है तो कक्षा दो के तरीके से ही प्रश्न पूछने हैं आपको, कक्षा एक का बच्चा है तो उसके हिसाब से ही प्रश्न पूछने हैं, ऐसे नहीं आप कक्षा नौ और दस के हिसाब से पूछने लग जाएँ, उससे सब ऊपर से निकल जाए उसके। तो उसकी भाषा भी सरल होनी चाहिए, उसके स्तर के अनुकूल होनी चाहिए। फोर्थ पॉइंट है कि प्रश्न में विविधता हो, मतलब जो प्रश्न आप पूछ रहे हैं वो थोड़े अलग होने चाहिए एक दूसरे प्रश्न से, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को जान सकें कि बच्चे क्या बताना चाह रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ी बहुत विविधता होनी चाहिए, सेम प्रश्न आपको सभी से नहीं पूछना, थोड़ा थोड़ा अलग पूछें ताकि अपने अपने विचार रख सकें बच्चे। क्रमबद्ध श्रृंखला में होने चाहिए, क्रमबद्धता से पूछें, ऐसा नहीं है कि पार्ट आप शुरुआत का पढ़ा रहे हैं आपने लास्ट से क्वेश्चन पूछ लिया, तो ऐसा भी नहीं, एक क्रम होना चाहिए प्रश्न पूछने का भी। फिर क्या है, बोधगम हो। लास्ट पॉइंट है आपका बोधगम हो। बोधगम से मतलब है ऐसे प्रश्न हो जिससे कुछ ना कुछ जानने को मिले आपको, ठीक है, और बच्चे जो सुन रहे हैं उन्हें भी कुछ सीखने को मिले, ठीक है, तो बोधगम होने चाहिए। फिर है प्रश्न कौशल के घटक, तो तीन घटक हैं। पहला कि प्रश्नों की स्पष्टता, पहला घटक कि प्रश्न जो होने चाहिए वो स्पष्ट होने चाहिए। दूसरा है प्रकरण से संबंध, मतलब जो भी प्रश्न पूछे जा रहे हैं उनका प्रकरण से संबंध होना चाहिए, मतलब जो लेसन आप पढ़ा रहे हैं, जो चैप्टर आप पढ़ा रहे हैं उससे संबंधित होने चाहिए प्रश्न। तीसरा क्या है, उचित गति एवं विराम, तो प्रश्न को उचित गति से बोलना है आपको, विराम ले लेकर बोलना है ताकि बच्चे ठीक से समझ सकें उस चीज़ को, है ना। तो तीन घटक हैं इसके, तीनों याद रखिएगा आप। अब नेक्स्ट कौशल जो हमारा है वो है व्याख्यान या स्पष्टीकरण कौशल, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इंग्लिश में इसे एक्सप्लेनिंग स्किल कहते हैं, एक्सप्लेन करना, ठीक है। पाठ शिक्षण में पूछे गए प्रश्नों का समाधान या स्पष्टीकरण में सबसे सहायक कौशल व्याख्यान कौशल है। इस कौशल में शिक्षक विविध प्रकरणों, तथ्यों को समझाने के लिए सरल से सरल भाव, विचार, कथन के द्वारा क्रमिक व तार्किक रूप से विषय वस्तु को प्रकट करता है। इस कौशल की सफलता इस बात पर निर्भर है कि शिक्षक पाठ का संपूर्ण व गहन ज्ञान रखता हो। तो व्याख्यान कौशल में क्या होता है, आपने प्रस्तावना कौशल में क्या किया, पूर्व ज्ञान से संबंधित प्रश्न किए। उसके बाद क्या आया, उद्देश्य कथन कौशल आया, आपने उद्देश्य क्लियर किया कि आप ये लेसन क्यों पढ़ा रहे हैं। उसके बाद प्रश्न कौशल आया, आपने प्रश्न किए बच्चों से उस चैप्टर से संबंधित, उस विषय से संबंधित जो आप उन्हें पढ़ा रहे हैं, ठीक है, प्रश्न किए तो आपने प्रश्न को जानने का मौका मिला। उसका जो बच्चों ने गलतियां किया उसके बाद उन्हें एक्सप्लेन किया आपने, ठीक है, अपनी भाषा में क्या किया, आप जो प्रकरण पढ़ा रहे हैं, जो चैप्टर आप पढ़ा रहे हैं, उसे सरल से सरल भाषा में उन बच्चों को समझाना, क्या कहलाता है? व्याख्यान कौशल कहलाता है कि आप कितने अच्छे से बच्चों को समझा पा रहे हैं उस चीज़ को। ठीक है, आपने देखा होगा कि विषय जो आप कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उसमें बहुत कठिन भाषा लिखी होती है, वो शायद आपके ऊपर से निकल जाती, चाहे आप हिंदी पढ़ रहे हो चाहे इंग्लिश पढ़ रहे हो, तो बहुत कठिन भाषा लिखी होती है जो भी किताबों में लिखी होती है, या आप राजन या पवन की बुक भी पढ़ रहे हो, ठीक है, गाइड वगैरह, आपने देखा होगा कि आपको समझ में नहीं आती क्योंकि इसमें भाषा बहुत कठिन लिखी हुई, लेकिन जब टीचर से पढ़ते हैं तो वो अपनी भाषा में आपको चीज़ों को समझाता है, तो वो चीज़ आपके लिए सरल हो जाती है। यही होता है ना। तो व्याख्यान कौशल यही कहलाता है कि आप कितने अच्छे से व्याख्या कर लेते हैं चीज़ों को, कितने सरल भाव में कितने अच्छे से अपने विचारों को रख लेते हैं, तो यही कहलाता है व्याख्यान कौशल। अब इसके घटक देख लेते हैं। पहला है कथनों में तारतम्यता, दूसरा है भाषा में धारा प्रवाह, फिर है स्पष्ट निष्कर्ष वाले कथनों का उपयोग और उपयुक्त शब्दों का प्रयोग। देखिए, कथनों में तारतम्यता से मतलब है कि आप जो भी प्रश्न कर रहे हैं, जो भी व्याख्या कर रहे हैं, वो एक दूसरे से संबंधित होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने एक कथन लिया, किसी दूसरे की व्याख्या करने लगे और बताते बताते आप किसी दूसरे की चीज़ की व्याख्या करने लगे। तो जो कथन है, कथन है वो एक दूसरे से संबंधित होने चाहिए जिनकी आप व्याख्या कर रहे हैं। दूसरा है भाषा में धारा प्रवाह। ठीक है, आपको बोलना आना चाहिए, आप बच्चों को समझा ही नहीं पाएंगे अपनी बात तो व्याख्यान कौशल का कोई मतलब ही नहीं है। जैसे आप समझा रहे हैं, बच्चों को कुछ समझ ही में नहीं आ रहा, आप धारा प्रवाह में बोल ही नहीं पा रहे हैं, आप अटक अटक के बोल रहे हैं, बहुत धीमे धीमे बोल रहे हैं, बच्चों को सुनाई नहीं पड़ रहा है, तो वो भी व्याख्यान कौशल इतना अच्छा नहीं कहलाएगा। फिर तीसरा है स्पष्ट निष्कर्ष वाले कथनों का प्रयोग करना है। मतलब आप ऐसे बोलिए कि बच्चों को स्पष्ट हो, उसका निष्कर्ष बच्चों को समझ में आए कि आप जो समझाना चाह रहे हैं उसका निष्कर्ष क्या निकल रहा है, ठीक है, उसका रिजल्ट क्या निकल रहा है, तो बच्चों को चीज़ें समझ में आनी चाहिए। तीसरा घटक ये हो गया। और फिर लास्ट है उपयुक्त शब्दों का प्रयोग। आपको ऐसे शब्दों का प्रयोग करना है जो बच्चों को समझ में आए, बच्चों के स्तर के अनुकूल होने चाहिए वो शब्द। ऐसा नहीं आपने हिंदी का कुछ कठिन सा वर्ड उठा लिया और बच्चों के सामने बोल दिया, या संस्कृत का कोई वर्ड ऐसा बोल दिया जो बच्चों ने आज तक सुना ही नहीं था, तो वो चीज़ें उन्हें समझ में नहीं आएंगी। तो आपको उपयुक्त शब्दों का प्रयोग करना है। तो ये घटक हैं आपके व्याख्यान कौशल के। अब आपका नेक्स्ट कौशल है दृष्टांत कौशल। इसे इंग्लिश में इलस्ट्रेशन स्किल कहते हैं। व्याख्यान कौशल की एक प्रमुख विधि है उदाहरण द्वारा स्पष्टीकरण, इसी को दृष्टांत कौशल कहा जाता है। जब शिक्षक व्याख्यान के द्वारा शिक्षण प्रक्रिया के नियम व सिद्धांतों को पूर्णतया स्पष्ट नहीं कर पाते तो वह चिन्हों तथा उदाहरण को लेकर प्रकरण को समझाते हैं। दृष्टांत कौशल या उदाहरणों के माध्यम से शिक्षक जटिल व अमूर्त ज्ञान को सरलतापूर्वक छात्रों तक पहुंचा देते हैं। कहने का मतलब है जब भी टीचर अपनी बात बताना चाहता है, आपको व्याख्या कर रहा है किसी भी चीज़ की, और वो चीज़ों को नहीं समझा पा रहा, क्लियर नहीं कर पा रहा, बच्चे अब भी नहीं समझ पा रहे, तो वो क्या करेगा, कोई ना कोई चार्ट उठा लेगा, कोई मॉडल उठा लेगा, ठीक है, कोई चिन्ह वगैरह, मॉडल वगैरह, है ना, इन चीज़ों के माध्यम से आपको चीज़ों को क्लियर करता है, आपको चीज़ों को समझाता है। अब उदाहरण के प्रकार देख लेते हैं। यहाँ पे उदाहरण दो प्रकार के होते हैं। पहला शाब्दिक दृष्टांत, जिसे वर्बल इलस्ट्रेशन कहते हैं। इसके अंदर जो शब्दों के माध्यम से हम जो एग्जाम्पल देते हैं, जैसे कहानी के माध्यम से, कविता के माध्यम से, किसी घटना का वर्णन करके या लेख आदि द्वारा जो भी चीज़ें हम समझाते हैं वो आती हैं आपकी वर्बल इलस्ट्रेशन में, शाब्दिक दृष्टांत में।
और दूसरा आपका जो एग्जाम्पल होता है, जो उदाहरण होते हैं, वो होते हैं अशाब्दिक दृष्टांत में। इसमें आते हैं नॉन वर्बल इलस्ट्रेशन। इसमें आप मानचित्र के माध्यम से चीज़ों को समझाते हैं, रेखा चित्र बनाकर, मॉडल के द्वारा, चित्र के द्वारा, या किसी चीज़ का प्रदर्शन करके, ठीक है, प्रयोग कर कर, प्रदर्शन करके अपनी चीज़ों को समझाते हैं।
तो हमने पढ़े कि दृष्टांत दो तरीके के होते हैं, एक शाब्दिक और एक अशाब्दिक। शब्दों के माध्यम से हम एग्जाम्पल देते हैं तो वो शाब्दिक दृष्टांत में आते हैं। जब हम किसी चीज़ को दिखाकर, प्रदर्शन कर कर चीज़ों को बताते हैं तो वो आते हैं अशाब्दिक में। और कैसे होनी चाहिए? तो पहले दृष्टांत सरल एवं स्पष्ट हो, मतलब जो आप एग्जाम्पल दे रहे हैं वो सरल होने चाहिए और स्पष्ट होने चाहिए। दूसरा है पाठ्य वस्तु से संबंधित हो, मतलब जो भी आप पाठ पढ़ा रहे हैं जिससे संबंधित आप एग्जाम्पल दे रहे हैं तो वो उससे संबंधित होनी चाहिए उस पाठ से, ठीक है। तीसरा क्या है, रोचक होनी चाहिए। थोड़े रोचक होंगे तो बच्चों की थोड़ी उसमें क्या रुचि बढ़ेगी, रुचि बढ़ेगी किसी भी मॉडल को देखकर या चार्ट को देखकर तो उसमें थोड़ा इंटरेस्ट लेंगे वो, ठीक है, चीज़ों को अच्छे से समझेंगे। फिर लास्ट क्या है कि स्तर अनुकूल हो, मतलब उनके स्तर के अनुकूल होना चाहिए। अब ऐसा नहीं है कि आप कक्षा दो के बच्चे को कक्षा दस का कुछ एग्जाम्पल दे रहे हैं या चार्ट या मॉडल दिखा रहे हैं तो शायद वो नहीं समझ पाएगा, तो उसके स्तर के अनुकूल होने चाहिए। तो पांच कौशल हमने आज के वीडियो में पढ़ लिए। नेक्स्ट वीडियो में बाकी बचे हुए पांच कौशल पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप नोट्स बनाते चलिए और तैयारी करते रहिए, एग्ज़ाम आपके जल्दी ही होने वाले हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.